कि हलो रिवन नाश्ते बहुत दिन से इडलिया नी बनाएंगी सोचा आज इडली बनाएंगे लेकिन कुछ अलग तरीके से बहुत ही टेस्टी फूली फूली सी स्पॉंजी प्रोटीन फाइबर जिसके उसे आप वजन भी बहुत आसानी से कम कर सकते हैं तो हमें तो इडली ब इसमें नई चीज़ हम आड़ कर रहे हैं अंकुरित मूंकी दाल जिससे और बेता हल्दी इडली बनके रगी होती है तो यहां आधाकप अंकुरित मूंकी दाल को दरदरा पीसा बिना पानी डाले अब जो बैटर बनाए ना मूंकी दाल कर उसमें हरी में टाल दिये पानी हो जाता है तो इडली अच्छे से नहीं फूलती है और थोड़ा साइ पानी डाल के में इसका बैटर बनाना है नमक डाल दिया थोड़ा तरका लगाते न उससे और बीजा टेस्टी लगती है हींग जबूर डालेंगे उससे काफी अच्छा टेस्ट रहता है डाजिश अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दूसरे पानी जबूर रखतेंगे जिसमें भी इडली आपको स्टीम करने तो पानी पहले से बॉल करने के लिए रख देंगे अब जो अच्छे से गीस करेंगे पहले घी या फिर ओल लगा के अब यहां बैटर डाल देंगे और तुरंती अच्छे से पानी उबल रहा है उसके बारा मिनट में अच्छे से स्टीम हो जाती है बहुता टाइम भी नहीं लगता अगर आपने बैटर पहले से रडी कर लिया ना साही चीज़े प्रपेशन करने होसे टाइम लगता है इसको स्टीम होने से दस से बारा मिनिट लगते बना सकते हैं कभी आपको इडली खाने के मालने इस रिए इंस्टेंट इडली बना सकते हैं थोड़ी से प्रपेशन पहले तो करनी होती है लेकिन वदन कम करना उसके बहुत अच्छी लेकिन इसके लिए मौडरेशन में खाना होता है क्योंकि वेजिटेरियन डाइट में हम जीरा पॉड़ो जबूर आट करेंगे भुना वजीरा नमक साथ थोड़ा से लैसुन और नीबू भी भूट ज़ोरी से बहुत चाथ आता है साइची तो को फाइन सा पेज बना लेंगे बहुत ही थोड़ा सा पानी आट करके अब चलिए आपको इडली तोर के दिखाते हैं कि इतनी स्पॉंजी कलरफुल देखने में इतनी इतनी अच्छी खाने में कई गुना अच्छी है तो आप इसे फटा फट से बना सकते हैं जब भी आपका मन करें आई होप आपको रेस्पी अच्छी लगी होगी जाद और शेयर दोर कीजिए कोमेंट में कॉमेंट जोर छोड कर जाएगा आपको रेस्पी कैसी लगी थैंक वाचिंग